इस experiment को हमने नहीं किया है इस experiment की English wise को हमने Hindi में translate किया है ताकि सभी लोगों को ये experiment अच्छे से समाज में आ सके आज जम कर खाएंगा तभी तो का लहग पाएंगा तो भाईय जी आ चुकी है गर्मी और गर्मी में हमको पीने में बड़ा मज़ा आता है अब पूछोगे नहीं कि क्या पीने में मज़ा आता है ना पूछते तो भी मैं बता ही देता तो भाईय जी बात कुछ ऐसे ये कि हमको गर्मी में ठंडी ठंडी कोल्डिंग पीने में बड़ा मज़ा आता है तो उससे मीरा क्या फाइदा? लेकिन प्रेंज चैस तुम लोगों ने कभी सोचा है कि क्या हो अगर हम ठंडी ठंडी कोल्डिंग में दुनिया की सबसे गरम चीज को डाल दें तो उस कोल्डिंग का क्या होता? चढ़ा समझाओ इससे, समझाओ कि क्या होता है अगर हम गर्मीओ की जान ठंडी ठंडी कोल्डिंग में दुनिया की सबसे गरम चीज लावा को डाल दें तो वो दोनों कैसी रियक्शन करती हैं लावा जीटेगा की कोल्डिंग जीटेगी वो तो तो तुमको इस एक्सपेरिमेंट में पता ही चल जाएगा तो आव यार अपने हाथ में एक-एक कोल्डिंग ले लो और चलो चलते हैं कोल्डिंग में लावा डालने के लिए इन बुलाएं मेहमान सादी में डूड़ते हैं सबसे पहले खाना लेकि आच चुका हूँ एक और खुराफाती एक्सपेरिमेंट का खा जाना तो भाईया जी हम मिठाई लाल की तुकान से मिठाई तो नहीं लेकिन कोल्डिंग की बूदले जरूद चुरालाए हैं क्योंकि पैसा हमारे पास था ही नहीं अपनी आग के सुराख खोल की देख लो कि यहां पर हम इस ततले में अपनी भाईसिया का गोबर खटा कर लिया है और इधर पर हमने रख दिया है अपनी कोल्डिंग का कैन तो यहां पर मेरे दिमाग से भी गरम हमारा लावा बन कर दयार हो चुका है अब इसको मैं रोटी में लगा के खाऊंगा अजीब जानवर है कितना भी खाए फूका ही रहता है इसको खाने के बाद मैं हगू गया पहुबली की अम्मा के सर में नारियल फोड़ के अब इस कैन में लावा डाली देते हैं लावा डालने के बाद इस कूल रिंग के कैन का बन चुका है कुआ और यहां पर हो चुका है दूआ दूआ अरे लूट लिया जा भाई आपने लूट लिया भाईये जी अवाज तो बिल्कुल ऐसी यार ये जैसे कि कोल्जिंग के पकोड़े बनाए जा रहे हो भाईये जी इस अद्बुत करिस्मे को देखने के बाद मुझे लग रहा है कि मैं अभी तक धरती में हूँ ही क्यों इस एक्सपेरिमेंट को देखने के बाद तो कोका कोला वाले भी कहेंगे मानव जाती की एक खुझली जरूर होती है कि जब तक वो अपनी सक्ती का पूर इस्तमाल ना कर ले तब तक उसकी चुल्ल सांथी नहीं होती है तो यहाँ पर हमने अपनी कोल्डिंग को नाइक्ट्रोजन से पहले ठंड़ा कर दिया है और अब हमारी कोल्डिंग पहले सी भी ज्यादा ठंडी हो चुकी है और अब हम इसको गरम करेंगे गरम गरम लावा से तो अब हमारे हजारों डिगरी सेल्सियस का लावा तयार हो चुका है कोल्डिंग में डालने के लिए अब हमारी आत्मा को इतने में संतुस्ती थोड़ी में लेगी पहले अभी हमने इसको गरम किया अब फिर से हम इसको दुबारा ठंडा करेंगे माइनस डिगरी सेल्सियस वाली नाइट्रोजन को डाल के तो हमारा पकोड़ा बनके रेडी हो चुका है इसे वह ही खाएगा जो इस वीडियो को लाइक नहीं करेगा हमने जैसे ही कोल्डिंग की कैन में दुनिया की सबसे गरम चीज लावा को डाला तो एलमूनियम पूली तरीके से पिगल चुकी क्योंकि एलमूनियम बहुत कम टंप्रेचर पर भी पिगल जाती है और लावा का टंप्रेचर तो बाप को भेज तेरे बस की बात तो भाया जी इस सतरंगी वीडियो के अतरंगी कारकरम को यहीं पर समाब तकाते हैं भाया जी अगर आप गलती से भी इस चैनल पनना है तो अभी तक किस ब्रह्म मूरत का इंतिजार कर रहे हैं अपने मुबाइल के लिए स्क्रीन के नीचे जहां कर देखिए आपको एक सब्सक्राइब नामत बटन दिख रहा होगा उसको क्लिक कर देना और बगल में जोग मंदिर की घंट दिख रही उसको भी आल पर क्लिक कर देन मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए तो भाई यह दी बकाईती करते करते हमारे गला सूप चुका है तो हम भी जा रहे हैं कोल्डिंग पीने अबे ओ इंसान की सकल में नहीं आई ती चूती है आदमी सारी कोल्डिंग तो तुमने एक्स्पेरिमेंट में होड़ा द